Hello friends, all food kitchen में आपका स्वागत है। मैं हूं निशा। आज मैं आपको bread pakoda banane ki vidhi बता रही हूँ। इसके लिए मैंने दो ब्राउन ब्रेड लिया है, इसे बीच से कट कर लिया है। इसकी जगह आप वाइट ब्रेड ले सकते हैं और इसे गोल आकार में भी काट सकते हैं। यहाँ मैंने एक आलू लिया है जिसे बारीक कट लिया है। एक प्याज लिया है, इसे भी बारीक काट लिया है। एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक कप बेसन, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। पानी लिया है मैंने घोल बनाने के लिए। एक बड़े से बर्तन में हम बेसन डाल लेंगे, कटे हुए प्याज डाल लेंगे, कटे हुए आलू डाल लेंगे, एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, आधी छोटी चम्मच मिर्ची पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। आप मसाले अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे ताकि बेसन, प्याज, आलू और सारे मसाले एक दूसरे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे क्योंकि हमें बैटर गाढ़ा बनाना है, थिक बैटर बनाना है। अगर हम एक बार पानी डाल देंगे तो बैटर पतला भी हो सकता है, इसलिए हमें पानी थोड़ा-थोड़ा करके डालें। आप पानी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, बैटर गाढ़ा होना चाहिए। ये देखिए, अच्छे से सारे मसाले पानी में इस तरह से मिक्स कर देंगे। इस तरह से हमें बैटर बना लेना है। अब हम गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे, उसमें हम तेल डालेंगे। तेल गरम है या नहीं ये देखने के लिए हम एक ड्रॉप बेसन का जो घोल बनाया है वो डाल देंगे। जब ये ऊपर आ जाए तो हम इसे निकाल लेंगे। तेल गरम हो चुका है, अब हम अपने पकौड़े बना सकते हैं। अब हम यहाँ पे ब्रेड की स्लाइस लेंगे और इसे अच्छी तरह से डिप करेंगे। ये देखिए, इस तरह से अच्छी तरह से डिप कर लिया है मैंने। अब हम इसे गरम तेल में डाल देंगे फ्राई होने के लिए।
इसी तरह से मैं और भी स्लाइसेस ब्रेड के डिप करके तेल में डालूँगी। इसे हमें मीडियम हीट पे फ्राई करना है। याद रहे, इसे आप ज़्यादा हाई हीट पे फ्राई ना करें, वरना ये जल जाएँगे। अब हम एक स्पून की सहायता से इसके ऊपर ऑयल डालेंगे। जो स्लाइसेस है ब्रेड के, उसके ऊपर हम ऑयल डालेंगे ताकि ये दूसरी तरफ से भी धीरे-धीरे पके। जब हम पलटे इसे तो ये कढ़ाई में चिपके ना। ये देखिए, हमें इसे बहुत ही धीरे हल्के हाथों से पलट देना है ताकि ये टूटे ना। इसे हमें बीच-बीच में चलाते रहना है, देखते रहना है। इसे हमें हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है दोनों साइड से। ये देखिए, ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसे एक किचन टॉवल पे निकाल लेंगे ताकि इसका जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो एब्जॉर्ब हो जाए किचन टॉवल पे। ये देखिए, हमारा बहुत ही इजी, बहुत ही झटपट से बनने वाला EveningSnacks Bread Pakora बनकर तैयार है। ये बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत ही पसंद आता है। इसे मैंने टोमेटो केचप और ग्रीन चटनी के साथ सर्व किया है। धनिया पुदीने की चटनी है ये। आप इसे अपनी पसंद की किसी भी चटनी के साथ सर्व करें। Thank you.
अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my channel.